हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो Real Number का ये पार्ट सेकंड है। पार्ट फर्स्ट में मैंने पांच क्वेश्चंस कराए थे और बाकी के अच्छे क्वेश्चंस कुछ इस पार्ट में भी मैंने डाल रखे हैं। तो अगर आपने पहला वाला पार्ट नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देख लीजिए। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं इस पार्ट में क्वेश्चन नंबर वन से। तो क्वेश्चन नंबर वन थोड़ा हमारा कुछ हटके है और एनसीईआरटी से भी काफ़ी हद तक अलग है। तो state whether the following state whether which of the following numbers are surds and which are not. तो मैं कुछ पाँच छः क्वेश्चंस इसी पार्ट में रखता हूँ। तो सबसे पहला मैं रख दे रहा हूँ under root sixteen into under root four, और दूसरा है आपका under root one twenty five into under root one twenty five into under root five. ये दूसरा हो गया। अब थोड़ा तीसरा देख लेते हैं, under root twenty seven into under root three. चौथा nine six root two into nine root three. Fifth under root fifteen into under root six, and last one is the, चलिए ले लेता हूँ under root hundred, under root hundred into under root two. ये आपका लास्ट क्वेश्चन हो गया। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो है क्या surds, इसमें क्या बोला है यही पता करना है आपको कि surds, surds होते क्या हैं, क्या होते हैं surds। तो surds का मतलब ऐसे नंबर्स जिनको सिंप्लीफाई करने पर या ना करने पर डायरेक्टली हमारा नंबर ना आए। पहले देखते हैं, चलिए under root sixteen into under root four. तो अंडर रूट सिक्सटीन तो परफेक्ट स्क्वायर है, कितना आ जाएगा फोर। अंडर रूट फोर भी परफेक्ट स्क्वायर है, कितना आ जाएगा टू, तो ये हो जाएगा फोर टू द एट। तो ये surd नहीं है। अक्सर लोग गलत कर देते हैं कि ये surd है। It is not a surd. Surd का मतलब जो डायरेक्टली आपको कोई rational number ना दे। इसको आप एक और तरीके से समझ सकते हैं कि मतलब ऐसे नंबर्स जो इरेशनल हो। सेकंड वाला भी देख लेते हैं, अंडर रूट वन ट्वेंटी फाइव कितना लिख सकेंगे, फाइव का cube power one by two into five का पावर वन बाई टू। तो ये तो डायरेक्टली दिख रहा है कि भाई इसका पावर तो सॉल्व ही नहीं हो पाएगा, तो ये क्या है, ये surd है, ये हमारा इरेशनल टाइप का है, तो ये surd हो जाएगा।
अब थर्ड देखिए, थर्ड एक बार देखिए क्या है, under root twenty seven into under root three, तो इसको क्या कर देंगे, थ्री का क्यूब का power one by two into three का पावर वन बाई टू, ये भी सेम टू सेम, मतलब इट इज surd, rational type का दिख रहा है, तो ये क्या है, surd है। अब फोर्थ क्या है, six root two into nine root three, तो इसको पहले अलग अलग सॉल्व कर लेंगे। तो मतलब ये हुआ कोई भी नंबर आपको कभी-कभी तो डायरेक्टली देखने से ही पता चल जाएगा कि ये surd है, किसी को सॉल्व करना पड़ेगा, किसी किसी को बहुत ज़्यादा सॉल्व करना पड़ेगा। तो इसको देख लेते हैं, six root two into nine root three, six nine जा फिफ्टी फोर, हो जाएगा fifty four under root six, root three और रूट टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा अंडर रूट सिक्स, जो कि क्या दिख रहा है, इट इज surd. कोई परफेक्ट वैल्यू नहीं मिल रहा है, ना तो कोई इरेशनल वैल्यू मिल रहा है, तो ये क्या है, इट इज surd. फिफ्थ वाला देखिए, root fifteen into root six, तो इसको अलग अलग कर देंगे, इसको कर देंगे root three into root five, ये कितना बना रहा है, रूट फिफ्टीन बना रहा है, into root two into root three, root six को मैंने ब्रेक कर दिया root two into root three में, तो अब ये रूट थ्री और ये रूट थ्री, ये वाला और ये वाला, ये दोनों सॉल्व हो जाएंगे, कितना हो जाएगा थ्री, अकेले थ्री हो जाएंगे, और ये कितना हो जाएगा root five into root two, तो हो जाएगा रूट टेन। तो ये भी क्या दिख रहा है, इट इज surd, ये भी डायरेक्टली सॉल्व नहीं हो पाया। अब सिक्स देखते हैं, root hundred into root two, इसको भी ब्रेक करेंगे ताकि टू हमारा सिंप्लीफाई हो जाए। तो रू-, रूट हंड्रेड को क्या कर देंगे, root two into root fifty into root two, तो ये कितना हो जाएगा टू रूट फिफ्टी, ये भी हमारा क्या है, surd है, इट इज surd. तो इस टाइप के क्वेश्चन से हमें काफ़ी अच्छे कॉन्सेप्ट सीखने को मिलते हैं। हालांकि ये क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन एनसीईआरटी में तो नहीं है, लेकिन हाँ कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आ सकते हैं। अब देखते हैं question number two, give an example, give an example to show that the, that the product of, product of an rational number and an irrational number may be. Give an example to show that the product of a rational number and an irrational number may be a rational number. तो वो सॉल्यूशन मतलब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन ये बोल रहा है कि आपको एक ऐसा एग्जांपल इसको बताना है कि जहाँ पे एक rational number और एक irrational number हो और उनका प्रोडक्ट जो आए वो rational number आए। तो मान लेते हैं, तो ऐसा मान क्या लेते हैं, केवल एक ही नंबर है, वह है zero. Rational number zero when multiplied by any irrational number, whether it is rational or irrational, or rational number 0 when multiplied by an irrational number gives the rational number 0। तो ऐसा कोई नंबर पॉसिबल ही नहीं है, केवल 0 है जिससे मल्टीप्लाई करने पर आपको हमेशा rational number ही मिलेगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3, so that cube root of 6 is not a rational number. Obviously ये rational number नहीं है, लेकिन आपको लिख कर शो करके दिखाना होगा कि ये rational number नहीं है। तो फिर से वही प्रोसेस जैसे मैंने, अ, रियल नंबर चैप्टर जब पढ़ा रहा था तब मैंने बताया था कि क्या करना है। सबसे पहले इसको रियल, rational number मान लेना है, क्योंकि, अ, जो भी नंबर आपको दिया रहता है उसका जस्ट अपोजिट मान के हमें चलना रहता है। तो let cube root of 6 be a rational number, से पी बाई क्यू, जहाँ पे क्यू 0 नहीं होना चाहिए, p by q rational number हमने मान लिया इसको। तो क्या हो जाएगा, cube root of 6 is equals to p by q, ये हो जाएगा पी बाई क्यू के बराबर कर देंगे इसको। अब सिंस हम ये जानते हैं कि 1 का क्यूब इज इक्वल्स टू 1 होता है और 2 का क्यूब इज इक्वल्स टू 8 होता है। अब चूंकि हमारा cube root of 6 under root में क्या है, 6 है, तो 6 1 और 8 के बीच में ही आएगा। तो ये किसको फॉलो कर रहा है कि, अ, p by q lies between 1 and 2। अब क्योंकि वो क्यूब हो रहा है तो पी बाई क्यू किसके किसके बीच में लाई करेगा, 1 और 2 के बीच में, क्योंकि उसका क्यूब करने पर कितना आ जाएगा, 1 और 8 के बीच में। तो क्यू क्या होना चाहिए, 1 से बड़ा होना चाहिए। क्यों? बिकॉज अगर क्यू, मान लीजिए अगर क्यू 1 हो गया, क्यू अगर 1 हो गया तो क्या होगा, then p by q will be an integer. मतलब पी बाई क्यू की जो वैल्यू आने लगेगी ना, वो एक इंटीजर वैल्यू आने लगेगी। और इंटीजर वैल्यू तो पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि पी बाई क्यू की वैल्यू किसके बीच में है, 1 और 2 के बीच में है। 1 और 2 के अलावा और कोई इंटीजर वैल्यू उसके बीच में है क्या, नहीं है। And there is no integer between 1 and 2। 1 और 2 के बीच में 1 और 2 को छोड़ के इसके अलावा कोई भी इंटीजर वैल्यू नहीं है। इसका मतलब ये हमारा कॉन्ट्राडिक्शन है, मतलब फॉल्स है। अब लिख लेते हैं 6 is equals to P by Q का होल क्यूब। मैंने, अ, क्यूबिक बोथ साइड कर दिया ऊपर वाले इक्वेशन को, तो क्या हो जाएगा 6 is equals to P cube upon Q cube. अब यहाँ पे देखिए बहुत ही समझने वाली बात है, ये बहुत ही लॉजिकल, इसी, इसीलिए मैं इस क्वेश्चन को करवा रहा हूँ। अब मैं क्या करूंगा, एक क्यू स्क्वायर को इस साइड भेज दूंगा और एक क्यू को नीचे ही रहने दूंगा, पी क्यूब बाई क्यू। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि मैंने यहाँ पे क्या माना है कि क्यू, यहाँ पे मैंने कंडीशन ये बताया है कि क्यू 1 से बड़ा होना चाहिए, क्योंकि अगर क्यू 1 हो गया तो वो इंटीजर वैल्यू देने लगेगा। समझते हैं आइए, क्योंकि क्यू जो है, Q being an integer, so six Q square will also integer. अगर क्यू इंटीजर है तो सिक्स क्यू स्क्वायर भी क्या होगा, इंटीजर होगा। तो six Q square is an integer. And क्योंकि क्यू हमारा क्या है, 1 से बड़ा है, and since Q is greater than 1 and Q does not have any common factor with P, चूँकि, अ, क्यू हमारा 1 से बड़ा है और उसके पास कोई कॉमन फैक्टर भी नहीं है पी के साथ, मतलब जो पी का को-, कोई फैक्टर होगा तो क्यू के पास उस टाइप का कोई फैक्टर नहीं होगा, इसलिए क्यू के पास सेम कॉमन फैक्टर नहीं रहेगा। क्यू हमारा 1 से बड़ा हो जाएगा और पी बाई क्यू की वैल्यू मैंने क्या बताया था, 1 और 2 के बीच में, तो Q does not have a common factor with P and consecutively with P cube. अगर पी के साथ नहीं है कोई कॉमन फैक्टर तो पी क्यूब के साथ भी नहीं होगा। So P cube by Q is a fractional, fractional थोड़ा सा fraction different from an integer. एक इंटीजर से थोड़ा सा पी क्यूब बाई क्यू की वैल्यू डिफरेंट होगी। अब चाहे थोड़ा सा डिफरेंट हो या पूरा डिफरेंट हो, हल्का सा भी अगर डिफरेंट हुआ तो मतलब इसके बराबर नहीं होगा। तो six Q square is not equals to P cube by Q, और जब बराबर नहीं होगा तो ये हमारा मानना गलत हो गया कि क्यूब रूट ऑफ 6 क्या है, rational number. ये हमारा मानना, this contradicts is false. So cube root of 6 is not a rational number. Actually what is it? It is an irrational number. This contradiction proves the result. तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये। अगर इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए हमें, तो फिर मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या है? इफ ए, ए मैंने कोई वेरिएबल लिया है, if a is a positive rational number. अब यहाँ पे मैंने ए को डिफाइन कर दिया कि ए क्या है, एक पॉजिटिव rational number है, and n is a positive integer greater than 1, and sorry n is a is positive integer integer greater than 1, greater than 1, then prove that a power n is a rational number. तो इस क्वेश्चन में हमको प्रूफ करना है कि a की पावर n क्या है, ये rational number होना चाहिए। यही प्रूफ करना है हमको इस क्वेश्चन में। तो हर क्वेश्चन में कोई ना कोई हिंट आपको दे देता है, इसमें भी दे रखा है। ए क्या है, पॉजिटिव rational number है। तो अगर ए पॉजिटिव rational number है तो ए स्क्वायर भी पॉजिटिव rational number होगा, ए क्यूब भी पॉजिटिव rational number होगा, एंड सो ऑन, ए की पावर एन भी हो सकता है। तो चलिए पहले देखते हैं, आपको स्टेप वाइज लिखना होगा। We know that the product of Two rational number is always a rational number. मैंने पिछला क्वेश्चन भी करवा रखा है इस पर कि दो rational number का प्रोडक्ट हमेशा क्या होता है, rational number होता है। एक रेशनल और एक irrational का प्रोडक्ट भी रेशनल हो सकता है, इरेशनल भी हो सकता है, दोनों हो सकता है। तो इस क्वेश्चन में कौन से वाले का कॉन्सेप्ट यूज होगा कि दो rational number का प्रोडक्ट हमेशा rational number ही होगा, क्योंकि आपको गिवन है कि ए क्या है, पॉजिटिव rational number है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, मल्टीप्लाई करने वाले हैं a into a, a into a into a, a square, a cube, a power four, a power five. तो a square is equals to क्या हो जाएगा, ए इंटू ए। तो ये क्या है, is a rational number, and a cube is equals to a square into a, a four is equals to a cube into a. ये भी क्या है, rational number है, ये भी rational number है। And so on, a power n is equals to a power n minus one into a. एक घट जाएगा क्योंकि इधर जो पावर है लेफ्ट साइड उससे एक कम राइट साइड आपका पावर होना चाहिए। A four is equals to a cube into a था, इधर क्या है, ए की power n is equals to a का power n minus one into a. ये भी क्या है, rational number है। तो हेंस प्रूव हो गया हमारा कि ए की पावर एन क्या है, rational number है। ए का power n is equals to a का power n minus one into a. तो इस वीडियो में इतना ही, आगे के क्वेश्चंस हम देखेंगे अगले वीडियो में।